हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट नाश्ता, वो भी सिर्फ दो चीज़ों से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दो कटोरी पानी ले रही हूँ, उसमें आधा चम्मच यानी स्वाद के अनुसार नमक डाल दें और उसी कटोरी से एक कटोरी यहाँ पर मैंने सूजी डाल दिया है। गैस को मीडियम कर दें और लगातार इसी तरीके से चलाते रहें। ये धीरे धीरे थिक होने लगती है। जब बिल्कुल थिक हो जाए, बिल्कुल इस तरीके से आप देख सकते हैं, बस आप गैस बिल्कुल धीमा कर दें और एक मिनट के बाद गैस को बंद कर दें। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरीके से जब हो जाए तो आप गैस को बंद कर दें और इसे एक प्लेट में अब हम ट्रांसफ़र कर लेंगे ठंडा होने के लिए। तो मैंने एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया था और सेम कढ़ाई मैंने फिर से गैस पे चढ़ा दी है। अब उसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब तेल। तेल हमारा थोड़ा सा जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच कुटी हुई साबुत धनिया, आधा चम्मच कुटी हुई सौंफ को डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और एक पिंच मैंने यहाँ पर हींग डाल दिया है। इन स, स, सभी चीज़ों को एक मिनट तक हम अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़े से आलू को बॉयल कर लिया था, उसे मैं हाथों से फोड़ते हुए डालेंगे। इस नाश्ते में जब आलू की थोड़ी पीसेस होती हैं तो नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनता है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने बहुत ज़्यादा थोड़ा सा यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर और काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स डाल दिया है। अगर आपको और ज़्यादा तीखा खाना है तो यहाँ पर गरम मसाला और हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। ये भी हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तब तक ये ठंडा हो रहा है, एक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब मैदा ले रही हूँ। आप चाहें तो गेहूं का आटा ले सकते हैं, पर जो मैदे से है नाश्ता थोड़ा क्रिस्पी बनता है। तो मैदे में मैंने पानी डाल दिया है, ढेर सारी हरी धनिया डाल दिया है, एक चम्मच मैंने साबुत तिल डाल रही हूँ। इससे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। हल्का सा आप नमक भी डाल दें। अब जो सूजी थी उसको मैंने हाथों से अच्छे से मसल देंगे, बिल्कुल डो की तरीके से तैयार हो जाता है। तो इसमें से एक नींबू के आकार का बॉल्स लेंगे और हाथों से इसी तरीके से दबा के हम इसका एक टिकड़ी तैयार करेंगे। आप चाहें तो इसको रोटी की तरीके से बेल सकते हैं, फिर आप कोई कटोरी या गिलास से इसको कट कर सकते हैं और ये इसी तरीके से बहुत ही अच्छे से फैल जाता है। तो आप जब उसके बाद मैं जो आलू की स्टफिंग तैयार की थी बीच में रखेंगे और साइड से इसी तरीके से दबा देंगे। बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही कम समय में बन जाता है। और एक बार अगर ये नाश्ता आपने बनाया तो हर बार बच्चे डिमांड करेंगे, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो आप देख सकते हैं इसी प्रोसेस से मैंने सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं।
इस नाश्ते में थोड़ी सी हम डिज़ाइन देंगे, तो चाकू को आप उल्टा करके इसमें इस तरीके से डिज़ाइन दे सकते हैं। इससे क्या होता है, नाश्ता देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो इसी तरीके से हम सारे नाश्ते में डिज़ाइन लगा के तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है देखने में। अब मैंने यहाँ पर जो स्लरी तैयार की थी उसमें इसी तरीके से डिप करेंगे। और तेल को मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तभी आप इसमें नाश्ता डालें। तो इसी तरीके से डिप करेंगे और नाश्ता को डाल देंगे और इसको आप हाई फ्लेम पे भी फ्राई कर सकते हैं। इसमें कुछ पकाने वाला नहीं, सूजी जो है वो भी हमारी पकी हुई है। बस हमें क्या करना है, इसको क्रिस्पी करना है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ रहा है और ये ऊपर से इतना ज़्यादा क्रिस्पी होता है, अंदर से सॉफ्ट, खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो इसी प्रोसेस से हम सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। और आप लोगों को हमारी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।